नमस्कार, Food Craving Unlimited में आपका स्वागत है तो आज हम बनाने जा रहे हैं मटन की थाली तो उस थाली में हमने बनाया है मटन सूप का मटन की करी और मटन स्टाक से बना हुआ राइस तो उसके लिए हमें चाहिए दो बड़े प्याज उसको मैंने बारिक काट लिया है ग्रेटेट कोकुनट, ड्राइ कोकुनट है यह और खड़ाव मसाला चाहिए खड़े मसालों में हमें चाहिए तेज पत्ता, दालचिनी, ब्लाक पेपर, लॉंग, इलाइची और जावीतरी रिहा पे हमें चाहिए जिंजर और गार्लिक की पेस्ट तो एक बड़े कड़ाई में हम प्याज डाल देंगे, उसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल और इसको अच्छे से सुना रहा कलर आने तक भून लेंगे फिर इसके बाद हमें डालना है कोकुनट ग्रिटेट कोकुनट डालना है यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें डाल देंगे खड़े मासाले और इसको अच्छे से ड्रायरोस कर लेंगे और जब यह थंडा हो जाएगा तो इसको हम मिक्सी में डाल के उसकी पेस्ट बना लेंगे पेस्ट बना आते समय हमें इसमें थोड़ा सा पानी डालना है और यहाँ पे मैं यूज़ करूंगी थोड़ा सा रेच्छिली पाउडल एक चमच इसके थंडा होने के बाद यह हमने पेस्ट बना ली है अब मतन पका लेंगे तो यहाँ पे मैंने आदा किलो मतन लिया है उसको अच्छे से धो लिया है एक कुकर में थोड़ा सा तेल डाल लिया है इसमें डालेंगे प्याज खड़े मसाले दाल चीनी ब्लैक पेपर और तेज पत्ता इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तिर इसमें डालेंगे आधी चोटी चमच हल्दी इसमें डाल देंगे मतन के पीसेस दो मिनिट के लिए इसको इस ओईल में फ्राइ कर लेना है मतन के पीसेस को इसके लिए मैंने पानी गरम किया है तो इसमें गरम पानी डालना है अब हम इसमें डालेंगे मेथी के पत्ते और नमक स्वादा नुसर मीथी से बहुत अच्छा स्वाद आता है इसको इसमें डाल देंगे गरम पानी और कूकर को चार से पास सिटियों तक पकने देंगे इसको ठकन लगा के चार से पास सिटियों लगा लेना है हुआ है यह हमारा मतं पक आती है कि अब यहां पे हमने मटन की पीसेश निकाल लिए हैं और मटन का सूप और मटन का राइस बनाने के लिए लिकाल दिया है अब एक कुकर में हमने तेल डाल दिया है एक चमच उसमें डाला है जीरा और इसमें मैं एक बाउल राइस डाल दूँगी मैंने राइस को अच्छे से दो लिया है इसको तेल में थोड़ा सा प्राइ करना है और हम इसमें डाल देंगे मटन का स्टॉक यहापर मैंने एक बाउ बाल राइस के लिए दो बाल स्टॉक इसमें यूज करेंगे हम और डालेंगे थोड़ा सा नमग और कुकर का धकन लगा के इसको दो सीटियो तक पकने देंगे अब मतन सुक्का बनाने के लिए मैंने यहां पर कड़ाई में डाला है तेल उसमें डालना है मसाला जो हमने बनाय मसालों में चाहिए आधी छोटी चमच हल्दी एक चमच रेट चिली पाउडर एक चमच धनिया पाउडर एक चमच गरम मसाला इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर इसमें डाल देंगे मतन के पके हुए पीसेश यह मसालों को मटन से अच्छे से कोट कर लेना है थोड़ा सा नमक डालना है दो से तीन मिनिट के लिए इसको अच्छे से पकाना है फिर डालना है एक दम थोड़ा सा पानी की मसाला मटन को अच्छे से कोट हो जाए फिर धकन रखके दो से तीनी मिनिट टक पकाना है हरा धरियां डाल देना है लास्ट में यह हमारा मटन सूप का बन के तयार है अब हम बनाएंगे मटन की करी तो एक कड़ाय में मैंने दो बड़े चमच तेल डाल दिया है उसमें डाला है पेस्ट आनियन और कोकोनट की यह डालेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट उसको अच्छे से पकने देंगे मसालों में चाहिए एक चमच लाल मेच पाउडर आधी चोटी चमच हल्दी एक चमच धनिया पाउडर एक चमच गरम मसाला और आप हम इसमें डालेंगे बच्चे होए थोड़े से मटन की पीसे इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर इसमें डालना है पानी यहाँ पर मैंने मिक्सी का पानी लिया थोड़ा सा वो मैं डाल दूँगी पहले और और पानी डाल सकते हो आपको कैसी कंसिस्टन से चाहिए उसकी हिसाब से इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और इसको अच्छे से बॉयल कर लेना है चार से पाच मिनिट के लिए और डाल देना है हरा दनिया यह हमारी मटन की करी तयार है तो अब हम थाली सर्फ करेंगे यहाँ पर मैंने लिया है मटन करी, सुपका और राइस तो थैंक्स फर वाचिंग मैं रेसिपी